साथ नरेंद्र हमारे साथ हमारे संवाददाता जुड़ गए हैं। नरेंद्र, जब आप सांसद संजय सिंह परिवार वालों से मुलाकात करने के लिए पहुंचे थे तो उनके ऊपर हमला किया गया था, उनके ऊपर स्याही फेंकी गई थी। आपसे जानना चाहेंगे इस पूरे मामले पर आरोपी के खिलाफ अभी तक क्या कुछ कार्रवाई की गई है, क्या उसे गिरफ्तार किया गया?
देखिए, आम आदमी पार्टी के जो सांसद हैं संजय सिंह, वो पहुंचे थे बूलगढ़ी गांव में पीड़ित परिवार से मिलने, और जब वो परिवार से मिलने के बाद वापस लौट रहे थे तो जहां पर बैरिकेटिंग कर रखा है पुलिस ने हाईवे के किनारे, वहीं पर उनके ऊपर स्याही से हमला हुआ जब वो मीडिया से रूबरू थे।
हम्म। हम्म।
इस पूरे मामले में जो हमलावर है उसके फोटो UTTAR PRADESH के कई सारे पुलिस अधिकारियों के साथ हैं, बीजेपी के कई बड़े नेताओं के साथ हैं।
जी। हम्म।
दीपक शर्मा उसका नाम है और वो एक हिंदूवादी संगठन का संस्थापक है, उसका अध्यक्ष है।
हाँ।
उसको पुलिस ने उसी समय आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने उसको पकड़ के पुलिस को सौंपा था और उसको गिरफ्तार कर लिया गया है।
जी। हम्म हम्म।
ये ऑफिशियल जानकारी लगी है कि उसको चालान भी कर दिया गया है, उसके खिलाफ मुकदमा भी दर्ज हुआ है। लेकिन इसके साथ ही चार और मुकदमे आज चंदपा थाने में दर्ज हुए हैं, जिनमें एक मुकदमा ऐसा है जिसमें बीस से ज़्यादा धाराएं लगाई गई हैं।
हम्म। हम्म।
उस मुकदमे का डिटेल फिलहाल छुपाया गया है पुलिस के द्वारा, लेकिन ये जानकारी हमें मिली है कि उसमें मीडिया से लेकर जितने भी पॉलिटिकल पार्टी और बीजे वीवीआईपी लोगों के वहाँ पे मूवमेंट हुए हैं उससे रिलेटेड चीज़ें हैं और उनमें एक बहुत बड़ा षड्यंत्र दिखाने की कोशिश की गई है।
हम्म।
इस तरीके से चार मुकदमे वहां पर दर्ज हैं। इनमें वो मुकदमे भी शामिल हैं जिनमें चंद्रशेखर के समर्थकों के खिलाफ मुकदमा हुआ। इसके अलावा जो कल जयंत चौधरी पहुंचे थे और जो समाजवादी पार्टी के लीडर पहुंचे थे उनके समर्थकों के खिलाफ भी मुकदमा उसमें शामिल है।
हम्म।
तो इस तरीके से एक अंकुश लगाने की कोशिश की जा रही है। गांव में माहौल जो है वो तनावपूर्ण है और ऐसी स्थितियां हैं कि एक दूसरे पक्ष को देख नहीं सकते, लेकिन पीएससी वहां पर तैनात है। लेकिन जो सिक्योरिटी का सवाल था वो अभी भी बना हुआ है।
हम्म।
परिवार अपने आप को असुरक्षित महसूस कर रहा है, ये बात उसने आज भी दोहराई है।
हम्म।
बाई प्रेस श्रेणी की सुरक्षा उसने मांगी थी, लेकिन फिलहाल वहां पर जो टेम्परेरी बेस पर जो पीएससी है, पुलिस है, उसकी तैनाती की गई है, लेकिन कोई भी सुरक्षा का आवंटन उसको जो ऑफिशियली होना चाहिए था वो नहीं हुआ है।
हम्म। हम्म।
हालांकि जो आगरा जोन के एडीजी हैं, आईजी हैं, वो सब वहां पर पहुंचे हुए हैं थाने में। आज उन्होंने कैंप किए रखा, लेकिन मीडिया से कोई बातचीत नहीं की। तो इस तरीके का हालात यहाँ पर बने हुए हैं और जो गांव है वो पूरी तरीके से बैरिकेड किया गया है।
हम्म।
कहीं पर भी किसी को निकलने की, आने जाने की इजाज़त नहीं है। केवल मीडिया पर्सन और जो डेलीगेट्स पहुंच रहे हैं बस उन्हीं को वहां एंटर वो तब हो पा रहा है जब उनको अप्रूवल मिल रहा है, उसके बाद वो अंदर जा पाते हैं, जो पीड़ित परिवार है उससे मिल पाते हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन सबसे बड़ा जो सवाल है सुरक्षा का वो बना हुआ है। चंद्रशेखर ने कल शाम को जब यहाँ पर वो आए थे उसके बाद उन्होंने देखा था गलियों में किस तरीके से लोग हथियार लेकर निकल आए थे।
हम्म।
उसके बाद माहौल भी गर, जो गर्म हुआ, उसके बाद जो सिक्योरिटी का सवाल था वो वहाँ पे क्रिएट हुआ। परिवार ने भी कहा कि अगर उनको सुरक्षा नहीं दी जाती तो वो चंद्रशेखर के साथ ही चले जाएंगे।
बिल्कुल।
आज जो राजरतन जो राम राम रतन जो अंबेडकर हैं वो पहुंचे थे, बुद्धिस्ट सोसाइटी ऑफ इंडिया के जो अध्यक्ष हैं वो वहां पर पहुंचे थे और उन्होंने भी ये बात कही कि जो सिक्योरिटी का इशू है वो लगातार बना हुआ है और इसके लिए जिला प्रशासन, पुलिस के अफसर और सरकार जिम्मेवार है।
हम्म।
अगर सिक्योरिटी नहीं मिलती तो वो इस परिवार को दूसरी जगह शिफ्ट करेंगे।
हम्म।
इंसाफ की राह में ये अगर जो सिक्योरिटी है वो एक बहुत बड़ा मुद्दा है और ये परिवार में वादी भी हैं और चश्मदीद भी हैं, विटनेस भी हैं, तो ऐसे में अगर सिक्योरिटी नहीं मिल पाती है तो जो इंसाफ की राह है वो कहीं मुकम्मल नहीं हो पाएगी।
हम्म। हाँ बिल्कुल। चलिए, तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद नरेंद्र, नजर बनाए रखिए आप।
मनीष।